हेलो एवरीवन कैसे हो आप? उम्मीद करती हूँ आप सभी बढ़िया और अच्छे हो गए। जैसे कि हम सब जानते हैं जेई का सीज़न स्टार्ट हो चुका है because जोशा ने अपनी डेट शीट को रिलीज़ कर दिया है एंड हम सब you know एकदम हीटन अप हो चुके हैं अपने काम को करने के लिए, अच्छे से तगड़ी मेहनत कर रहे हैं पढ़ाई करने के लिए। बट ये एक टाइम है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। जी हाँ किस बात का ध्यान रखना है? थंबनेल में आपने पढ़ा होगा state entrance exam greater greater than JEE ऐसा मैं क्यों बोल रही हूँ? काफ़ी सारे इसके लिए अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं, वो बताऊँगी आज के वीडियो में। तो सबसे पहली बात ये होती है कि जेई मैं भी मानती हूँ N I Ts triple I Ts I I Ts में जाने के लिए JEE is the only thing जो आपको चाहिए होती है, अच्छे परसेंटाइल एंड अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड बात बताऊँ, मैं खुद फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट हूँ तो मुझे अभी जस्ट मैंने भी पास करके engineering कॉलेज ज्वाइन किया तो मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस या आइडियोलॉजी मेरा ये रहता है ना कि देखो भाई, आपके अगर 95 परसेंटाइल से ऊपर है, तभी आप एक अच्छी एनआईटी में, एक अच्छी या ट्रिपल आईटी में एक अच्छी ब्रांच को सोच सकते हो। और अगर उसके नीचे होना तो there is quite difficult to get in a good engineering college जो कि N I Ts I Ts and triple I Ts हो। अच्छी ब्रांच नहीं मिलती है, आपकी मनपसंद ब्रांच नहीं मिलेगी या ब्रांच मनपसंद you know क्या कहते हैं सिटी नहीं मिलेगी आपको। ठीक है तो दूसरा ऑप्शन होता है कि यार हम कोई आलतू फालतू कॉलेज ले ले बट अगर एनआईटी नहीं मिल रही तो हम एनआईटी के लेवल की अच्छी कॉलेज को एम ज़रूर कर सकते हैं। तो इस पर आपकी मदद करेगी स्टेट एग्ज़ाम्स। मोस्ट ऑफ़ हम लोग होते हैं स्टेट एग्ज़ाम को इग्नोर करके सिर्फ़ जेई पे फोकस करते हैं। ठीक है, जेई पे फोकस करना चाहिए, मैं भी जेई पे फोकस करना बोलूँगी but why state exam are important ठीक है, स्टेट एंट्रेंस एग्ज़ाम्स जो होती है, जैसे अगर आप गुजरात में हो तो गुजसेट होती है, महाराष्ट्र में एमसेट, कर्नाटका में के सेट, वेस्ट बंगाल में डब्ल्यू बी जी, इस तरीके से हर स्टेट अपनी अपनी एक एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करती है। अब इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपको उसी स्टेट से पास आउट होना हो, उस स्टेट के बोर्ड से पास आउट होना, आप कोई भी स्टेट के पास आउट स्टूडेंट हो, कोई इशू नहीं है। अब क्या होती है, हर स्टेट में कुछ अच्छी टॉप engineering कॉलेज होती है। जैसे महाराष्ट्र में देख लो सी ओ ई पी हो गया, P C C O E हो गया, गुजरात में देख रहे हो तो आपको D I I C T दिख जाएगी, निरमा दिख जाएगी, इस तरीके की काफ़ी अच्छी कॉलेजेस आती है। इनका जेई का कट ऑफ भी बहुत ऊपर तक चला जाता है, जो कि ना स्कोर करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। यहीं आप इनके स्टेट एग्जाम को दे दीजिए। स्टेट एग्जाम्स कंपेरेटिवली बहुत सिंपल होते हैं, स्पेशल प्रिपरेशन की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जितना आप जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हो उससे पेपर आपका काफ़ी ज़्यादा ईजी आने वाला है, काफ़ी ज़्यादा आपको लगेगा यार ये तो सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड है, एंड पेपर बहुत ज़्यादा ईजी होगा, एंड उसके अंदर आपका स्कोर करने की एबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आप हाई स्कोर कर सकते हो थोड़ी सी पढ़ाई करके। एंड प्लस पॉइंट मुझे क्या लगता है पता है, ज़्यादातर स्टेट एग्जाम में इलेवेंथ का पोर्शन नहीं आता है। यस, सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ का आपका चैप्टर्स आएंगे, तो यार ट्वेल्थ तो हम खुद ने ढंग से पढ़ा होता है, मैंने खुद ने इलेवेंथ ढंग से नहीं पढ़ा था, बट स्टेट एग्जाम्स बहुत ज़्यादा कंपैरेटिवली ईजी होती है एंड उसमें सिर्फ़ ट्वेल्थ का आता है। तो ये बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट होता है कि स्टेट एग्ज़ाम को अगर आप क्रैक कर रहे हो ना स्टेट एग्ज़ाम में आपके अगर लोअर रैंक है एंड जेई में आपके 93 है और आप स्टेट एग्ज़ाम में आपका फाइव टू सिक्स थाउज़ेंड भी है ना, बीस हज़ार बच्चों के अंदर तो भी वो टॉप की कॉलेज में आपको एडमिशन मिल जाता है। जेई के थ्रू जो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। तो इसलिए मैं आपको कह रही हूँ स्टेट एग्ज़ाम के फॉर्म ज़रूर भरिए। हो सकता है कि यार आपको आपके स्टेट से दूसरे स्टेट में जाना डिफ़िकल्ट लग रहा हो बट अगर आपकी थोड़ी सी भी ट्वेल्थ की ढंग की भी थोड़ी अच्छी सी प्रिपरेशन भी है ना तो you guys will genuinely thanking me कि यार मेरे को बता दिया। हमें नहीं पता होता यार कि एग्ज़ाम्स देनी होती है स्टेट एग्ज़ाम्स होती है। एंड ये जो टाइम है ना, इसी टाइम सारे स्टेट एग्ज़ाम्स ना अपने अपने फॉर्म रिलीज़ कर चुके होते हैं, ताकि अब ये जो टाइम है ना जनरली लोग इसको छोड़ देते हैं। बट इस टाइम में आपको पढ़ाई के साथ साथ इन फॉर्म्स के बारे में भी ध्यान रखना है कि आप इन सारे फॉर्म्स को ध्यान से भरें। पर्सनली I will prefer कि आप महाराष्ट्र की भर दीजिए, कर्नाटका की भर दीजिए बिकॉज़ ये दोनों स्टेट IT hub के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, ठीक है? इन स्टेट की भरिए या तो फिर आप दिल्ली का भी ढूंढ लीजिए, ऐसे कोई ना कोई एग्जाम्स होती होगी। साथ ही साथ में जैसे आपकी कोई एम है कि मुझे यार ये प्राइवेट कॉलेज में तो भाई इसी में जाना है तो उसके बारे में रिसर्च वर्कआउट करिए कि स्टेट एग्जाम से उसका कोटा है कि नहीं, और अगर नहीं है तो उनकी पर्सनल एग्जाम्स होती है कि नहीं। जैसे वीआईटी हो गई एसआरएम हो गई, ये सारी काफ़ी तगड़ी कॉलेजेस आती हैं एंड ये लोग अपनी खुद की एग्ज़ाम कंडक्ट करते हैं। तो उस चीज़ का भी आपको साइमल्टेनियसली ध्यान रखना है पढ़ाई करते करते। यार हमें इन सब के बारे में तो पता होता है कि प्राइवेट कॉलेजेस की सेपरेट एग्जाम्स होती है but state exam entrance exams को हम बहुत लाइटली लेते हैं, उनका पेपर ज़्यादा कंपेटिवली ईजी आता है कॉम्पिटिशन लेवल ज़्यादा बच्चों के साथ नहीं होता है, आपका, आप अच्छी कॉलेज टारगेट कर सकते हो। यस जेई को अपना टारगेट रखिए, साथ ही साथ में आपको एक ऑप्शन भी लेके चलना पड़ता है, ठीक है? ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो मेक श्योर आप भी स्टेट एग्जाम के फॉर्म ज़रूर से भरिए। इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। एंड इस तरीके के engineering रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन मैं देती रहूँगी and genuine and authentic you know आपको इन्फॉर्मेशन ही मेरे चैनल पर देखने को मिलेगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कॉमेंट में क्वेश्चन ज़रूर से पूछिएगा बिकॉज़ एज अ बिगनर मैंने बहुत सारी गलतियाँ की है तो मैं नहीं चाहती कि यार आप लोग भी ये सारी गलतियों को करो। एंड या तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय और पढ़ते रहे।